हे डियर स्टूडेंट, आज के क्लास में हम लोग कवर करेंगे 12th class Hindi chapter 2 को कवर करेंगे, जिसका नाम है उसने कहा था। ठीक है, चैप्टर का नाम क्या है, उसने कहा था। ये हम लोग गद्य खंड के पार्ट टू यानी चैप्टर टू को यानी हम लोग पढ़ने वाले हैं। ठीक है, और इसका पूरा यानी भाव अर्थ, इसका सारांश को अच्छे से हम लोग देखने वाले हैं। साथ में इसका लेखक के बारे में जानकारी लेंगे, क्योंकि लेखक से आपको यानी दो से तीन क्वेश्चन आपको यहाँ से डेफिनेटली देखने को मिलता है, इसलिए हम लोग को लेखक के बारे में पूरी जानकारी रखना है, क्योंकि ज्यादा इसके बारे में नहीं पूछा जाता। इसका जन्म और निवास स्थान वगैरह इनसे ही जो है मतलब इसका क्वेश्चन देखने को आपको मिलेंगे। ठीक है, साथ साथ में उसका जो आपका यानी चैप्टर टू जो है आपका यानी उसने कहा था, उसके बाद हम लोग इसको देखेंगे, इसमें क्या कहानी है, इसका पूरा सारांश को समझेंगे, इसका पूरा भाव अर्थ को समझेंगे बिल्कुल सिंपल भाषा में। देखिए इसका बुक है, आपको पता होगा दिंगत इसका बुक है, उस बुक को ही हम उस बुक से ही इसका शॉर्ट्स नोट बनाए। जैसे आप देख पा रहे हैं ये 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 जो बुक है, इस बुक को अगर आप अच्छे से अगर रीड कर लेंगे, चार से पांच अगर बार भी अगर आप रीड कर ले तो आपको बिल्कुल समझ में नहीं आएगा। यहाँ आपको हम बिल्कुल सरल भाषा में आपको हम समझाने का प्रयास करेंगे और I hope उम्मीद है कि आपको समझ में आ भी जाएंगे। ठीक है, इतना आपको सिंपल भाषा में हम समझा देंगे कि एकदम बिल्कुल ईजी तरीके से आप इसको समझ भी जाएंगे। ठीक है, तो चलिए हम लोग चलते स्टार्ट करते हैं। उसने कहा था, जिसका लेखक जो है राइटर कौन है, यानी चंद्रधर शर्मा गुलेरी। जो ये देख पा रहे हैं आप लोग चित्र में, यही जो है क्या है, चंद्रधर शर्मा गुलेरी है। इसके बारे में पहले हम लोग देखेंगे इसका जन्म कब हुआ था। सवाल जो आपके आते हैं यहाँ से कि उसने कहा था चैप्टर के लेखक यानी कौन है, तो वो आपको पता होगा चंद्रधर शर्मा गुलेरी। ठीक है, इसका जन्म स्थान की अगर बात करें तो जन्म स्थान सात जुलाई अठारह सौ तिरासी को हुआ था। अगर निधन की बात करें तो बारह सितंबर उन्नीस सौ बाईस को इसका निधन हुआ था। अगर जन्म स्थान से अगर जन्म स्थान के बारे में आपको पूछा ले पूछ ले तो यहाँ आपको यानी जयपुर राजस्थान बताना है। ठीक है, और इसका मूल निवास, निवास स्थान गुलेर नामक ग्राम जिला कांगड़ा हिमाचल प्रदेश। ठीक है, इसका मूल निवास किसका, चंद्रधर शर्मा गुलेरी का। इसका पिता का नाम क्या था, यानी पंडित शिवराम था। ठीक है, चलिए आगे देखेंगे हम लोग इसका शिक्षा जो थे यानी कहाँ प्राप्त किए थे, संस्कृत की शिक्षा ये, ये थी, बचपन में संस्कृत शिक्षा लिया था। और उन्नीस सौ अठारह सौ निन्यानवे में इलाहाबाद तथा कलकत्ता विश्वविद्यालय से यानी क्या कहते हैं एंट्रेंस देकर एंट्रेंस था मैट्रिक किया था। उन्नीस सौ एक में कलकत्ता विश्वविद्यालय से यानी इंटरमीडिएट, उन्नीस सौ तीन में इलाहाबाद विश्वविद्यालय से यानी बीए किया था। और उन्नीस सौ चार, चार में जयपुर दरबार की ओर से खेती यानी नाबालिग राजा जयसिंह के अभिभावक बनकर मेयो कॉलेज में अजमेर में गए थे। ठीक है, जयपुर भवन छात्रावास के अध्यक्ष थे और उन्नीस सौ सोलह में संस्कृत विभाग के भी अध्यक्ष भी रहे। कौन, यानी चंद्रधर शर्मा गुलेरी। अब बात करते हैं इसका संपादन क्या क्या, इसका संपादन कौन कौन सा, इसका संपादन इसका देखते हैं। देखिए संपादन की अगर बात करें तो सम, क्या है यानी समालोचक इसका संपादक किसका, यानी चंद्रधर शर्मा गुलेरी का। काशी नगरी भी उसी का ही है। प्रचारिका पात्रिका किसका, यानी चंद्रधर शर्मा गुलेरी के। ये तीनों जो उसका यानी संपादन है, बिल्कुल अच्छे से आपको याद रखना। चलिए उसका हम लोग रचना देखते हैं, उसका रचना कौन कौन सा है। तो रचना की अगर बात करें तो उसका कहानी को सबसे पहले हम लोग देख ले। कहानी उसका क्या है, सुखमय जीवन, जो उन्नीस सौ ग्यारह में इसका यानी क्या हुआ था, यानी प्रकाशित हुआ था। और बुद्ध का पाठ काटा, ये जो भी उन्नीस सौ ग्यारह में हुआ था। और उसने कहा था जो चैप्टर में हम लोग का शामिल है, ठीक है, जो बुक में हम लोग का जो अध्याय में हम लोग का ये है, ठीक है, पाठ्यक्रम में जो है ये उसने कहा था, जिसका जिसका रचना यानी कब हुआ था, उन्नीस सौ पंद्रह को हुआ था। ठीक है, इसका लेखक कौन है, यानी चंद्रधर शर्मा गुलेरी भी है। ठीक है, सुखमय जीवन का भी वही है, बुद्ध का काटा, यानी उसी का ही है जो अभी आप लोग देख रहे हैं, ये सारा इसी का ही है। किसका, यानी चंद्रधर शर्मा गुलेरी का ही निबंध ये सारा लिखे हैं। ठीक है, तो कछुआ धर्म इसी का ही है। मारे आपको सवाल पूछे जाएंगे कछुआ धर्म जो है किसकी रचना है, तो ये आपको बिल्कुल पता होना चाहिए, ये चंद्रधर शर्मा गुलेरी की है। ठीक है, मारे मी मोही कुठवा, पुरानी हिंदी, भारतवर्ष, डिंगल, संस्कृत की टिप्पणी, देव, देव, देवनाय, प्रिय आदि प्रमुख निबंध इनके हैं, ठीक है। इनके अतिरिक्त अनुवादों की बाढ़, खोज की खास, क्रियाहीन हिंदी, वैदिक भाषा में यानी प्राकृतपन आदि टिप्पणियां भी यानी प्रकाशित हुई है। किसका यानी ये सारा मतलब चंद्रधर शर्मा गुलेरी के हैं, ठीक है। चलिए, तो चंद्रधर शर्मा गुलेरी के बारे में इसका रचना, इसका जो मतलब शिक्षा, पिता, इसका पिता का नाम क्या था, मूल निवास स्थान कहाँ है, जन्म स्थान कहाँ है, निधन, इन सारे चीज के बारे में आपको हम बता दिए। जो मेन मेन पॉइंट है जहां से आपको क्वेश्चन पूछने की संभावना होती है, ठीक है, वहां से आपको हम ये पूरा अच्छे से हम आपको बता दिए और अच्छे से नोट भी कर लीजिएगा तो बेहतर रहेगा आपका। चलिए अब हम लोग देखते हैं उसने कहा था का पूरा सारांश को समझते हैं, उसका भावार्थ को पूरा समझने का प्रयास करते हैं, ठीक है। तो आपको बता दें कि पूरा बुक को पढ़ने के बाद इसका हम शॉर्ट तरीके से आपको यानी बता रहे हैं और कभी कभी हम थोड़ा सा Explain भी कर लेंगे, आपको समझना है। चलिए, तो ये hindi chapter 2 है जिसका नाम क्या है, उसने कहा था, जिसका राइटर कौन थे, चंद्रधर शर्मा गुलेरी। उसके बारे में हम लोग पढ़ लिए। अब चलते हैं हम लोग उसने कहा था चैप्टर को, हमको उसका सारांश को देखते हैं। देखिए, उसने कहा था शीर्षक कहानी चंद्रधर शर्मा गुलेरी द्वारा लिखी गई है। ये किसके द्वारा लिखी गई है, चंद्रधर शर्मा गुलेरी के द्वारा लिखी गई है। यह अमर रचना है, ठीक है, जिसकी शुरुआत एक अमृतसर के भीड़ बाजार से शुरू होती है, ठीक है, जहां बारह वर्ष का लड़का आठ वर्ष की लड़की को टांगे के नीचे से आने से यानी बचता है, ठीक है। टांगा मतलब आपको समझ में आ रहा है, यानी गाड़ी के नीचे से, आपको सिंपल भाषा में समझ जाए, गाड़ी के नीचे से उसको यानी बचाया था, ठीक है, गाड़ी के चक्का में आ रहा था उसको वहां से बचाए थे। कौन, यानी बारह वर्ष का लड़का किसको, यानी आठ वर्ष की लड़की को। तो देखिए यहाँ आपको बिल्कुल अगर बुक में अगर पढ़ते तो बहुत लंबा आपको पढ़ना पड़ता। उसमें जो है कहा जाता है कि यानी और जगह से या अमृतसर के भीड़ बाजार में अगर लोग अगर आगे आ जाते हैं गाड़ी के, तो वहां प्यार से लोगों को यानी भगाया जाता है, प्यार से उसको भगाया जाता है या बुलाया जाता है कि आगे से हट जाइए, ठीक है। अगर मतलब अगर कहें उसके कंपेयर में अगर हम अदर जगह की अगर कहीं बात करें तो वहाँ डायरेक्ट गाली या मतलब कुछ भी आप शब्द बोल करके उसको भगाया जाता है। जैसे कि अगर वहाँ अगर बूढ़ी लोग, ठीक है, अगर नहीं बोलते हैं, बुढ़िया बार बार अगर चेतावनी देने के बाद यानी बोलने के बाद भी अगर वहां से आगे से नहीं हटती है तो बिल्कुल एकदम मधुर सी आवाज निकालती है। क्या कहता है, मतलब बूढ़ी अगर बार बार आता है तो उसको लिख से नहीं हटती है तो उनको वचनावली के ये नमूने पेश करते हैं। हट जा जीने जोगिए, हट जा कर्मा वालिए, हट जा पुत्या प्यारिए, बच जा लंबी वालिए, ठीक है, समिष्ट। इसका अर्थ जी अगर थे की अगर बात करें तो तू जीने योग्य है, तू भाग्य वाली है, पुत्रों को प्यारी है, लंबी उम्र तेरे सामने है, तू क्यों मेरे पहियों के नीचे आना चाहती है, बच जा। यानी ये इस तरह कहते हैं कहाँ, यानी अमृतसर के भीड़ बाजार में अगर वहां के अगर आगे अगर लीक में आ जाता है कोई या रोड में खड़े रहते हैं, गाड़ी के सामने आ जाते हैं, तो इतना प्यार से और मधुर सी मिठास आवाज में उसको यानी भगा जाते हैं अदर जगह के कैंपियर में। तो ये जो है कहाँ अमृतसर के बारे में बताया जाता है। तो ये बहुत लॉन्ग था, लेकिन यहाँ आपको हम सीधी सीधी बात में बता रहे थे कि यहाँ बारह वर्ष का बारह वर्ष का लड़का आठ वर्ष की लड़की को यानी टांगे के नीचे से आने से बचाता है। लड़का लड़की से पूछता है कि क्या तुम्हारी कुरमाई हो, यानी कुरमाई मतलब क्या होता है, यानी मंगनी, यानी मंगनी हो गई क्या, इस इस पर लड़की धत कहकर भाग जाती है। तो फिर यहाँ आपको समझने वाला बात है कि ये जो लड़का फिर जाकर के कहा मतलब एक दुकान पे, एक दुकान के चौक पर, यानी एक चौक पे जाकर के मिलता है दोनों लड़का दोनों लड़का लड़की, जिसके बारे में बोले जो आठ वर्ष का और आठ बारह वर्ष का लड़का, ठीक है, वही लड़की और वही लड़का जाकर के एक चौक में मिलता है और वो चौक पर दुकान पर आ मिलते हैं। उसको बालों और उसके ढीले मतलब से पता चलता है ये दोनों क्या थे, सिख थे, ठीक है। हाँ, वो जो है अपने मामा के केस धोने के लिए दही लेने आया था और यह रसोई के लिए यानी बढ़िया दुकानदार एक परदेसी मतलब ये लेने आए थे, ठीक है, बढ़िया लेने आए थे रसोई के लिए, ठीक है। तो ये दोनों जाकर के कहाँ इन चौक पे मिलते हैं और उसको वहां जाकर के बहुत बार यानी दो से तीन चार बार पहले फर्स्ट टाइम देखते हैं तो वो मुस्कुराते हैं, फिर उसको पूछते हैं क्या आपका यानी कुरमाई हो गई, यानी आपका मंगनी हो गई क्या। तो लड़की जो है धत कहकर यानी भाग जाती है, ठीक है। फिर यानी सब्जी लेने जाते हैं, फिर दूसरे दिन तीसरे दिन सब्जी लेने के यहाँ, दूध वाले के यहाँ आकस्मिक दोनों मिल जाते हैं, यानी जो उसका यानी क्या कह सकते हैं इसको, यानी जिसको हिंदी में कह सकते हैं आकस्मत के यानी तौर पर, यानी अचानक यानी दोनों मिल जाते हैं, ठीक है। चौक पे ही मिल जाते हैं, कहीं सब्जी वाले के यहाँ मिल जाते हैं, कभी दूध वाले के यहाँ मिल जाते हैं। तो ये जो है मतलब इस तरह का मतलब कंटिन्यू पूछते हैं और वो रोज वही क्वेश्चन पूछते हैं कि क्या आपकी यानी कुरमाई हो गए हैं क्या। तो लड़की जो है धत कह करके भाग जाती है, ठीक है। और एक दिन अचानक मतलब क्या होता है कि फिर यानी इसको पूछता है, फिर दोनों बाजार में अक्सर कभी कभी सब्जी लेने, तो आपको बता दिया यहाँ से, हाँ लड़का बाजार में वही प्रश्न पूछता है और बाद में जब पुनः लड़की से पूछता है तो वह कहती है कि हाँ मेरी कुरमाई यानी कुरमाई यानी मंगनी हो गई। इस बात पर लड़का उदास हो जाता है, यानी क्या हो जाता है, ये उदास हो जाता है, वो वहां ट्राई कर रहा है, मतलब एक कहने का अर्थ ये है कि लड़का उसको यानी बार बार पूछने का अर्थ है कि उसके मन में कुछ हो रहा था, उसके प्रति में उसके मन में कुछ आ रहा था, ठीक है। बट यहाँ इस तरह बुक में तो नहीं बताया, लेकिन आपको हम बता रहे हैं क्योंकि वहां पूछ रहे हैं, इसका मतलब सैड होने का मतलब क्या है, वही है। तो वो उदास हो गया कि हाँ मेरा कुरमा यानी मंगनी हो गए हैं। तो वो बता रहे थे हाँ मेरा मंगनी जो है हो गए, आपको दिखता नहीं है, ये रेशम सी करा हुआ सालू, लड़की भाग गई और लड़के ने घर की राह पर ली और रास्ते में एक लड़के के मेरी ढकेल दिया, ठीक है, मोड़ी मोड़ी में ढकेल दिया एक लड़का को, यानी मोड़ी में ढकेल दिया, एक छाबड़ी वाली की दिन भर की कमाई खोई, एक मतलब क्या कुत्ते को पत्थर मारा और एक क्या गोभी वाले के ठेले में दूध उड़ा उड़ेल दिया। मतलब इस तरह करके यानी वो जैसे उदास हुआ जब सुना कि हाँ लड़की का यानी क्या हो गया, यानी कुरमाई हो गई, ठीक है, ये बात जैसे बोला तो वो उसको जो है गुस्सा आ गया और वो जितने सारे मतलब जब घर आया किसी तरह वो घर पहुंचा, मतलब गुस्सा में जो भी मिलता था उसको यानी फेंकते हुए करते हुए गिरते हुए, ठीक है, वो जाकर के यानी घर पहुंचा, ठीक। फिर वही लड़का जो है फिर क्या हुआ, एक बड़ा होकर क्या किसमें भर्ती हो जाता है, इस बात पर ये घटना, उस घटना के बाद जो है वो लड़का क्या है, यानी सेना में भर्ती हो जाता है। फिर बड़ा होने के बाद ये जो सेना में भर्ती हो जाता है और ये अंग्रेजी की ओर से फ्रांस में लड़ने आ जाता है, ठीक है, लड़ने जाता है। किसकी ओर से, मतलब अंग्रेजों अंग्रेजों और और से अंग्रेज की ओर से ये फ्रांस में लड़ने जाता है। कौन, वही जो लड़का जो बारह साल वर्ष का लड़का था, जो लड़की से पूछ रहा था कि क्या आपका कुरमाई हो गई क्या, ठीक है, वही लड़का फिर जाकर के बड़े होकर के कहा यानी सेना में भर्ती हो जाता है, ठीक है, और वो किसकी ओर से, अंग्रेज की ओर से फ्रांस में लड़ने जाता है, ठीक है। तो ये जो है आप फिर यहाँ से स्टार्ट होता है कि आप फिर यहाँ से आपको ये बहुत लॉन्ग था लेकिन यहाँ आप शॉर्ट में आपको लेकर के आ गए, ठीक है। तो सेना ने, सेना से सूबेदार हजारा सिंह, जमादार लहना सिंह, वजीरा सिंह, बोधा सिंह के बीच यानी प्रेम, प्रेम शौर्य और मस्ती की चर्चा चलती और बोधा सिंह बीमार होता है, ठीक है। यहाँ आपको बता दे, यहाँ फिर आप लोग ध्यान रखिएगा, देखिए सूबेदार हजारा मतलब हजारा सिंह, ठीक है, जमादार लहना सिंह और यहाँ क्या है सिंह बोधा, ठीक है, बोधा सिंह। ये जो है मतलब क्या है, ये जो हजारा सिंह है मतलब सॉरी लहना सिंह जो है, ये लहना सिंह जो आपको बता रहा है, ये लहना सिंह वही लड़का है जो बारह वर्ष के बाद जो है मतलब किसमें यानी सेना में जो भर्ती होती है, ठीक है, ये बारह वर्ष का वही लड़का है, ठीक है, जो टांगे के नीचे से यानी बचाया था आठ वर्ष की लड़की को, ठीक है, जो बोल रहा था कि कुरमाई आपका हो गया, वही बारह वर्ष का लड़का जिसका नाम क्या है, लहना सिंह है, ठीक है, याद रखिएगा, यानी जमादार लहना सिंह, लहना सिंह था। और इसका ये जो है सूबेदार किसके यहाँ काम कर रहा था, ये किसके इसमें था, ये लहना सिंह जो थे किसके पास थे, यानी सूबेदार हजारा सिंह के पास थे। और सूबेदार सूबेदार हजारा सिंह का बेटा का नाम क्या था, बोधा सिंह था, ठीक है। तो इस तीनों के बीच में काफी प्यार प्यार और प्रेम यानी प्रेम सरस और मस्ती की चर्चा चलती थी। बोधा सिंह बीमार होता है तथा लहना सिंह उसका पूरा ख्याल रखता है, क्या रखता है, उसका पूरा ख्याल रखता है। हाँ, एक बार सूबेदार हजारा सिंह के को बुलाया, ठीक है, एक बार उसका पूरा ख्याल रखता है और एक बार सूबेदार हजारा सिंह के सिंह को बुलाए बुलाने पर जब लहना सिंह घर जाता है, यानी किसका, यानी सूबेदार हजारा सिंह का यानी घर जाता है, किसका घर जाता है, सूबेदार हजारा सिंह का घर जाता है। और जो सूबेदार लहना सिंह को पहचान लेती है, सूबेदारिन यानी जो सूबेदारिन थी, यानी सॉरी यहाँ सूबेदार हो गया है, सूबेदारिन यानी सूबेदार, ये सूबेदार हजारा सिंह का यानी पत्नी, सूबेदार हजारा सिंह का पत्नी यानी सूबेदारिन, यहाँ गलत हो गया, सूबेदार ही कर दिया है, सूबेदारिन लहना सिंह को यानी पहचान लेते हैं, यानी पहचान लेते हैं। और वो सूबेदारिन जो जो यानी सूबेदार हजारा सिंह का जो पत्नी थी उसको यानी पहचान लेती है। और वही ये, ये जो सूबेदार हजार सूबेदारिन जो थी यानी वो जो कौन थी यानी है ये आठ वर्ष की लड़की जो जिसको यानी टांगे के नीचे से बचाया था, कौन वो बचाया था, ये आठ वर्ष की लड़की को जो बताया बचाया था, कौन बचाया था, लहना सिंह जो बताए थे, टांगे के नीचे में जो आ रहे थे, चक्के में आ रहे थे, पहिए में जो आ रहे थे, उसको जो बताए बचाए थे, ठीक है, जिसको पूछा गया था कि आपका यानी कुरमाई हो गई क्या, तो वो जो उसी का मतलब क्या था, यानी उसी का पत्नी था, यानी सूबेदार हजारा सिंह का पत्नी यानी सूबेदारिन यहाँ था, यहाँ सूबेदारिन यहाँ मिस कर दिया है, सूबेदारिन हो गया, ठीक है, यहाँ इस तरह लिखा होगा सूबेदारिन, ठीक है, यानी लड़की हो ना वो तो, तो उसको पहचान लेती है, पहचान लेती है उस, आ, कौन किसको यानी लहना सिंह को पहचान लेती है, पहचान लेती है और उसको उसे बुलाकर कहती है कि जिस प्रकार बचपन में आप मेरा रक्षा किए थे, यानी देखिए ये बहुत लॉन्ग कहानी है, फिर वहां जाकर उसका घर जाता है, फिर उससे मिलता है, फिर उसको पहचान लेता है, उसका बहुत अच्छे से यानी ख्याल मतलब जब वहां जाते हैं वो लाना सिंह जब वहां जाते हैं उसका बहुत अच्छे से मतलब जिसको बोलते हैं हम लोग खातिर मानिर करते हैं उसका अच्छे से, फिर उसको हर तरह से मतलब ये करते हैं। फिर वहां जाकर के एक दूसरे से अच्छे से बात होती है, ठीक है। जो जो आठ वर्ष की महिला जिसको पूछ रहा था कि आपका यानी कुरमाई हो गई था, ठीक है, तो वही लड़की का शादी जो किससे हुआ था, यानी सूबेदार हजारा सिंह से हुआ था, जिसका बेटा का नाम क्या था, बोधा सिंह था। और ये जो है सूबेदार लाना सिंह को पहचान लेते हैं। कब पहचान लेते हैं, जब बीमार पड़ जाते हैं। कौन, यानी बोधा सिंह जब बीमार पड़ जाते हैं तब उसको नहीं, सूबेदार सिंह जब बुलाने पर जब लाना सिंह इसका घर गया था, घर में जब जाते हैं तब वहां उसको पहचान लेते हैं, ठीक है। और वह कह, कहता है जैसे कि आप बुलाकर उसे समझाता कहता है क्या, जिस प्रकार बचपन में रक्षा की थी, ठीक है, वैसे ही हमारी पति और बेटा को बचाना, अंततः लाना सिंह की युद्ध में मृत्यु हो जाती है, ठीक है, मृत्यु हो जाती है। वही जो उसको कहा कि मतलब आप इसका रक्षा करना। लाना सिंह इतना मतलब इन दोनों की वजह से इतना कष्ट सहता है। अगर आप बुक को अगर अच्छे से समझेंगे तो अब आपको जो है बुक पूरा समझ में आ जाएगा। बुक को आप एक बार देखिएगा, उसका सारांश को आप आपको आराम से आपको बिल्कुल समझ में आ जाएगा। यहाँ आपको शॉर्ट में हमें आपको बताने का प्रयास किए हैं, ठीक है। इसका सारांश और सारांश उसका भाव अर्थ को हमें आपको समझाएं। आप जो है बुक को पढ़िएगा तो आपको बिल्कुल पूरी तरह से समझ में आ जाएगा। इसका शॉर्ट में आपको हम यहाँ समझाने का प्रयास किए, ठीक है। तो वो जो है क्या करते हैं, यानी लास्ट में इन दोनों को बचाने के चक्कर में अपना खुद मृत्यु हो जाता है इसका, और मृत्यु हो जाता है। इस प्रकार यह कहानी त्याग, प्रेम, देशभक्ति इत्यादि की भावना प्रकट करती है। तो इस कहानी से हम लोग क्या समझते हैं कि देखिए इस कहानी में क्या क्या चीज है, त्याग भी है, ठीक है, त्याग है जो अपने प्यार को त्याग देते हैं, ठीक है, प्रेम भी है कि प्रेम की वजह से वो मतलब अपने प्रेम की वजह से इतना मतलब वो कष्ट सहते हैं, देशभक्ति है जो अपने देश के लिए क्या कर देते हैं, वो अपना शहीद हो जाते हैं। तो ये इससे ये भावना प्रकट होती है इस कहानी से, यानी प्रेम है, त्याग है और देशभक्ति है, ये तीनों चीज है जो किससे यानी इस इस कहानी से हमको यानी समझ में आ रहा है। सवाल आपका यहाँ से ये बनता है कि usne kaha tha कहानी कितने भागों में इसको ये है, कितने भागों में है, तो ये आपको पता होना चाहिए पांच भागों में, ठीक है। पहला वाला भाग तो इसका आपको बताया जो usne kaha tha, मतलब जो पहले यानी अमृतसर के भीड़ बाजार में मिलता है, तो ये एक पार्ट में है, फिर दूसरा पार्ट में, फिर तीसरा पार्ट में, इसी तरह का यानी पार्ट वाइज में ये पूरा बुक में यानी लगभग कितना पांच चैप्टर में इसको बांटा गया है, ठीक है। तो बिल्कुल आपको यहाँ आपको समझ में पूरी तरह से आ गया होगा। ये usne kaha tha आपको यानी सारांश इसका हम आपको समझाने का प्रयास किए थे, ठीक है। तो बिल्कुल यहाँ आपको यानी बारह वर्ष का लड़का और ये आठ वर्ष की लड़की कहाँ पर यानी टांगे के नीचे से उसको बचाया था और कहाँ अमृतसर के भीड़ बाजार में यानी उससे उसको बचाया था, ठीक है। तो ये अचानक एक मतलब दुकान पे मिलती है और उसको पूछती है क्या मतलब आपकी कुरमाई हो गई क्या, वो पहचान लेते हैं जिसको टांगा टांगे के नीचे से बचाया था, वहीं से इन लोग का स्टोरी स्टार्ट होता है, ठीक है। बार बार दो तीन बार उसको पूछने पर लास्ट में कहती है हाँ मेरा कुरमाई हो गया, यानी मेरा मंगनी हो गई। उसके बाद जो है लड़का को क्या आ जाता है, नहीं गुस्सा आ जाता है और वो आ, मतलब जो भी उसको अगर मिलता उस आगे में उस टाइम कोई भी आते तो उसको उठा करके फेंक देते हैं। किसी का मतलब क्या कहते हैं उसको, हम्म ठेले वाले, ठेले में दूध उड़ेल दिया जाता, किसी का ठेला का दूध समेत उसको उड़ा दिया जाता था, ठीक है। नहाती हुई किसी वैष्णवी से टकरा जाते, अंधे की उपाधि पाई, मतलब किसी से भी टकरा जाते थे रास्ते में, तब कहीं जाकर के वो घर पहुंचा। कौन? यानी लहना सिंह, वही जिसका नाम क्या, वही लहना सिंह जो बारह वर्ष का लड़का है, वही बारह वर्ष का लड़का का नाम क्या पड़ा, लहना सिंह था, ठीक है। जो सूबेदार बड़े होकर के फौज में भर्ती हो जाते हैं और वे सूबेदार हजारा सिंह के पास जाकर के पहुंचते हैं और वहीं रहते हैं, और उसका बेटा का नाम क्या था, बोधा सिंह था। तब जाकर घर में जानता तब वो पहचान लेते हैं और बारह वर्ष का लड़का भी उसको पहचान लेती है कि हाँ वही थी जो आठ वर्ष की लड़की को हम जो टांगे के नीचे से आने से बचाए थे, ठीक है। तो ये था स्टोरी इसका, और ये इस कहानी से हम लोग समझते हैं कि इसमें जो त्याग, प्रेम, देशभक्ति इत्यादि की भावना से प्रकट है। अब इसका हम लोग क्या ऑब्जेक्टिव को देखेंगे, लेकिन ये पूरा किताब जो आपको यहाँ हम बताए, ये किताब को आप पढ़िएगा तब आपको समझ में आ गया, आ जाएगा, ठीक है। ये किताब में पूरी तरह से हम यहाँ आपको बताया गया है, ठीक है। ये जो है दिगंत बुक है, आपको हम सजेस्ट करेंगे कि ये बुक को आप ले लीजिए, उसके बाद और आपको मजा आएगा, क्योंकि यहाँ आपको शॉर्ट में हम बता दिए और इस बुक को एक बार आप पढ़ लीजिएगा, आप बिल्कुल आसान तरीका से आपको समझ में आ जाएंगे, ठीक है। जैसे कि आपको हम बताएं कि पहला पार्ट ये आपका यानी पार्ट वाइज में है, ठीक है। पहला पार्ट ये आपका उसने कहा था, इसमें जो है बताया, इसका दूसरा पार्ट ये हो जाएगा, उसके बाद आगे देखिएगा तीसरा पार्ट में इसको डिवाइड किया गया, तीसरा पार्ट में इसको डिवाइड किया गया, उसके बाद यहाँ पे यानी इसी तरह पांचवा पार्ट में इसको डिवाइड किया गया, और भी पेज है जो नहीं लिए हैं, ठीक है। उसके बाद इसका ऑब्जेक्टिव को हम लोग सॉल्यूशन करेंगे पार्ट टू में, लेकिन इसका सबसे पहले आप चलते हैं हम लोग यानी पार्ट वन में इसका थ्योरी को हम लोग कवर कर लिए, इसका ऑब्जेक्टिव को जो है पार्ट टू में हम लोग कवर करेंगे। उससे पहले आपको हम बता दें कि आप अगर अगर तैयारी बिल्कुल भी नहीं हो पाई, आप अगर अभी तक अगर कहीं से क्लास वगैरह ज्वाइन नहीं किए हैं, तो आपको हम बता दें कि Bihar Board study एक ऐसा ऐप के माध्यम से आपको यानी पढ़ाया जाएगा, जिसमें आपको जो है इसमें न्यू बैच स्टार्ट हो गया है 2024 के एग्जाम के लिए, ठीक है। ये बैच 2024 के एग्जाम के लिए आपको पता होगा कि पिछले साल भी जो है इस बार का रिजल्ट भी तो Bihar Board study के माध्यम से जो बहुत बेहतर रहा है, क्योंकि यहाँ से टॉपर भी रहे हैं बहुत सारे बच्चे, जैसे कि आप लोग शॉर्ट वगैरह वीडियो में भी देखोगे किस तरह का रिजल्ट रहा है इस बार। तो हम लोग जो है एप्लीकेशन के माध्यम से जो है क्लास देते हैं बच्चों को, डेली लाइव क्लासेस देते हैं, ऑल सब्जेक्ट चैप्टर वाइज आपको नोट्स दिया जाएगा, मॉडल पेपर दिया जाएगा, साथ साथ में इसका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर दिया जाएगा, प्रैक्टिस सेट दिया जाएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन विद आंसर दिया जाएगा, वीवीआई क्वेश्चन विद आंसर दिया जाएगा, ब्रिलियंट मॉडल पेपर सॉल्यूशन दिया जाएगा, वीकली आपका टेस्ट होगा, मंथली टेस्ट होगा, चैप्टर वाइज क्विज टेस्ट होगा, स्पेशल एग्जाम टिप्स वगैरह दिया जाएगा, ऑल सब्जेक्ट चैप्टर वाइज आपको वीडियो लेक्चर भी आपको यानी प्रोवाइड किया जाएगा। कभी भी आप हमें कॉल मैसेज करेंगे आपको हमेशा जो है इसका हेल्प किया जाएंगे, ठीक है। तो ये सारे चीज आपको सुविधा जो दिया जाएगा, ये 2024 का बैच जो स्टार्ट हुआ है ये स्टार्ट भी हो गया है, तो इसलिए आप जो है इस बैच को ज्वाइन कैसे कर सकते हैं, इसके लिए आपको करना क्या पड़ेगा, एडमिशन करना पड़ेगा, ठीक है, जो बहुत ही आसान है। इसके लिए आपको एडमिशन करना पड़ेगा। एडमिशन करने के लिए आपको डाउनलोड करना पड़ेगा Bihar Board study ऐप को, ठीक है। उस ऐप में आपको जैसे डाउनलोड करेंगे तब एक लक्ष्य बैच होगा, बैच का नाम क्या है, लक्ष्य बैच। उस बैच को आपको यानी परचेज करना है, जिसका प्राइस की अगर बात करें तो ये उनतीस सौ निन्यानवे रुपया का है। प्राइस कितना है, उनतीस सौ निन्यानवे रुपया है, लेकिन यहाँ आपको अभी फुल्ली कुछ ही दिन के लिए, दस पंद्रह दिन के लिए जो है ऑफर में रखा गया है। मात्र अभी आपको चार सौ निन्यानवे रुपया में ऑफर में जो है मिल रहा है। पूरी तरह से आपको चार सौ निन्यानवे रुपया में ये आपको बिल्कुल दिया जाता है। और आपको बता दें कि ये इसमें आपको स्पेशल नोट्स दिया जाएगा, जिस नोट्स के माध्यम से अगर आप सिर्फ तैयारी करेंगे तो आपका पूरा संपूर्ण बोर्ड एग्जाम का तैयारी हो जाएंगे। नाइन्टी परसेंट आपका गारंटी है कि नाइन्टी परसेंट अगर आप इसके माध्यम से तैयारी करते हैं तो नाइन्टी परसेंट आप रिजल्ट कर सकते हैं। हाँ, लेकिन एक शर्त है कि आपको जो पढ़ाया जाएगा उसको आपको अच्छे से याद करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये जो आपको यानी चार सौ निन्यानवे रुपया में इन सारे चीज की सुविधा आपको दिया जाएगा। अब तक पूरे यूट्यूब में आपको इस तरह का यानी नहीं दिया जाएगा, मात्र चार सौ निन्यानवे रुपया में डेली लाइव क्लास के साथ आपको यानी इस तरह का नहीं दिया जाएगा, ठीक है। चलिए, तो बिल्कुल अगर आप ज्वाइन करना चाहेंगे तो Bihar Board Study ऐप को डाउनलोड कीजिए और जाकर के लक्ष्य बैच को आप परचेज कर लीजिए, ठीक है। बहुत आसान तरीका है। अगर वहां से आप नहीं कर पाएंगे तो पेमेंट करने का आपका मेथड यहाँ दिया हुआ है, पेटीएम से, फोन पे से, उसके बाद गूगल पे, यूपीआई, किसी के माध्यम से पेमेंट करके इसका स्क्रीनशॉट इसी व्हाट्सएप नंबर पे आपको सेंड करना है, या उससे पहले आपको ज्यादा जानकारी के लिए इस नंबर पे आपको यानी कॉन्टेक्ट करना है। किसी प्रकार का दिक्कत होता है तो आप यानी अकाउंट के माध्यम से भी जो है आप यानी पेमेंट कर सकते हैं, ठीक है। तो डियर स्टूडेंट, I hope उम्मीद करता हूँ कि आपको पूरा समझ में आ गया होगा कि इसमें हम आपको पूरा अच्छे से समझाने का प्रयास किए हैं, ठीक है। इस चैप्टर में जो अब जो है इसका पार्ट टू में इसका हम लोग चैप्टर मतलब इसका ऑब्जेक्टिव को कवर करेंगे, ठीक है। तो चलिए हम लोग यहीं तक आज की क्लास को एंड करते हैं। उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगा कि आप लोग जितने सारे बच्चे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके अपने दोस्तों को शेयर कर देंगे। तो डियर स्टूडेंट, ये ये था यानी चैप्टर का नाम क्या था, usne kaha tha, जो अभी आपको हम बताए, ठीक है। तो बिल्कुल आपको I hope समझ में आ जाना चाहिए। चलिए यहीं तक आज की क्लास को एंड करते हैं। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।